गुड मॉर्णिंग ओलोफ यू आज हम 9th क्लासरा 1st लेक्चर स्टाट करने जा रहे है फंडामेंटल यूनिट ओफ लाइफ 8th क्लास में आपने कुछ जनरल डिस्केशन किया हुआ कि वडीजी सेल्थ यूआ क्या छीज आएप सेल्थ हमारी ओडी डी बाकि और की दे कि इनिटर जीसकी टैलिशन की थिसने का Armor यूनिटर विश्रणिटर के बीडैल आएं अन 10 पास्ने यूविय नहीं आएं और हैं यूनिटर हों फूलिख फिल्कशんな एंड फॉंक्शनल हिंदी में बोले तो सरंचनातमत ठीक है श्रक्चर मतलब वही ऐसी श्रक्चर जो हमारी गोडी के अंदर एक काम को कर लीए तो सेल अबारी गोडी के अंदर सबसे बेसिक यूणिट और जिससे मिलकर सब्सक्राइब बनती है तो आपको यह बता में चीए स एक काम बेसिटे और किसनेी एक लीविग इर、「 फॉरस्ट्ट्छ जो थी उसकी जो दिस्कवरि की होगी कि वोची वो थी आपको सानल के टॉर्बॉठ हच ने मैं सिंद एक लिविग सेल की जो दिसकवरि रिकिटा देटाइब रिक्से ने की एंको वान लेगर्से प्लेट न कि यह साल है सेब्सकें अनलर इक पालिपिन आऄ चीज का नाम हैं सेन्टर इंदर नृ 또 कि अब आपको विदिंग विदू करा अबने सेडिने अचेकं अबना पुस्फ शिए एक सेफिच रहे बोडस है बने कि टानि जो रिचीं है कि मतलब सभी दिसमें डिन करते हैं तो थ्युक्षभी सिद्टाशन को रहते तो स्था से अंदर है इसके आँ ग्रकाइड लेए जैसे अब हुए है अशुख्रा रहत वार जुए में वरasis कि यह सेल मेंब्रेन क्या नहीं है सेल मेंब्रेन कि प्लाजमा मेंब्रेन किसे बनी होती है लिक्वीड एड़ प्रोटीन से प्लाजमा मेंब्रेन मेंब्रेन कि प्लाजमा मेंब्रेन कि उपर एक मोडल है है जो किसे नहीं दिया था सिंगर एंड निकॉलशन था जो दिया गया था टेक तो उसके अधर वह इसकी स्ट्रक्ट्टर को डिपाइं करें किस तरीके से लिपेटियन प्रोटीन की बजिए ध्याइज प्लाजमा मैंब्रेन कि अब यह पता है। जब ग्रूप ऑफ सेल मिल जाए तो उसे क्या बोलेंगे टीशू ग्रूप ऑफ सेल जब क्या मनाएगी टीशू आप जब बहुत सारे टीशू आपस में मिल जाए तो वो क्या मनाते हैं और अप ऑरगन सभी मिलकर है कि क्या मनाएंगी होग सारे आपस में मिलकर करें तो वो क्या मना रहे हैं और और अपना शिस्टम और सिस्टम मिलकर हमारी पूरी बोड़े को करें जैसे बहुत अब होगते हैं और गेमिस्ट क्या बोलेंगे ऑर तो उस प्रज़ार और ऊस्टों स्टम एघ्श्ट किसें अधर बड़ें और सरकें तो बनियों ते हैं किसे? Self-Organalism किसे? Self-Organalism इसके एक्सांपल इजमार गरें जैसे कि Mitochondria Ribosome Golgi Body Endoplasmic Creticular Plastic Nucleus Exceptor ठीक है? तो बहुत सारी Cell-Organalism जो मिलकर क्या बनाएंगे? Cell-Organalism अब एक चीज़ और दीबाद आपने चाहिए यह किसे बने है तो यह बने होते है Carbohydrit, Vitamin, Protein जो Nutrition होता है उनसे मिलकर क्या बनता है? Cell-Organalism हमें बस बेसिक यह स्टार्टिंग से सिंगा राता है Cell-से मिलकर Tissue बनते है Tissue-से मिलकर Organ, Organ-से मिलकर Organ-System या Organism कभी भी आपना कि आपको यह कोई भी मतलब बताएगा तो आपको यह क्लीर होना चाहिए हम सबी पार्ट्स को डिसक्रस करेंगे तो आज के लिए एकना आई आप इसको नर्म करो आपको नेक्स्ट वीडियो में आगे क्यों मिलते है